आज हम प्रियोक्षाला संबंदी खत्रों और उनके संकीतों के बारे में जानेंगी जैसा की हम सभी जानते हैं कि प्रियोक्षाला खतरनाक रसाइनों, रेडियो धर्मी पदार्थों, जैविक नमूनों, धारदार यंत्रों, कांच के बने उपकर्णों और ज्वलनशील वस्तों आदि से भरी होती है प्रियोक्षाला में कारेरत लोगों को इन सभी चीजों के साथ जुड़े खत्रों के बारे में पूरी जानकारी होना अत्यन्त आविशक है आज हम सभी रास्ट द्वारा विक्सित एक प्रनाली द्वारा दिये गए सुरक्षा संकीतों की चर्चा करेंगे आज हमारे साथ चर्चा के लिए सुरिष्टी जी और ललिता जी मौजूत हैं मैं आपका स्वागत करते हूँ स्रिष्टी जी मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि एक समाविशी कक्षा में जहां विशिस्ट आफशक्ता वाले विध्यारती भी उपस्तित होते हैं उन्हें इन सुरक्षा संकेतों से हम किस प्रकार अवगत करा सकते हैं प्रयोक्षाला में हर जगे सभी विध्यारतीयों और शिक्षकों के लिए ये संकेत अंग्रेजी, हिंदी, ब्रेल और स्पर्शनिये रूप में सुलपता से उपलब्ध होने चाहिए अता प्रयोक्षाला में सुरक्षा के लिए विद्यार्थियों, शिक्षकों और प्रयोक्षाला स्टाफ को इन सुरक्षा संकेतों को जानना भी अतियवश्यक है ललिता जी मैं आपसे जानना चाहते हूं कि सामाने चेतावनी संकेत क्या है और क्या हम इसे सभी प्रयोक्षालाओं में इस्तमाल कर सकते हैं जी हाँ हम सामाने चेतावनी सुरक्षा संकेत को हर प्रयोक्षाला में इस्तमाल करते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं, सामाने चेतावने सुरक्षा संकेत में एक पीले त्रिकोंड में एक काला विसमे आदि बोधक चिन्न है। यह एक सामाने चेतावनी देता है कि यहां खत्रा मौजूध है। बिल्कुल सही ये हमें याद दिलाता है कि आपको प्रियोक्षाला में सावधानी से काम करने के आवशकता है। कई बार ऐसा होता है कि रासायनिक अभिक्रियाओं में धूम यानी वाश्प निकलते हैं। तो क्या ये वाश्प हानिकारक हो सकते हैं। धूम सुरक्षा इस प्रतीक द्वारा दर्शाया जाता है। जब रासायनों या रासायनिक अभिक्रियाओं से खतरनाक वाश्प या धूम उत्पन होते हैं तो ये हमारे स्वासनली के माध्यम से शरीर्म के अंदर जाते हैं और उससे संबंधित समस्याइं उत्पन करते जैसे सांस लेने में तकलीफ होना या कभी-कभी श्वसन संबंधी विकार उत्पन होने का कारण भी बनते हैं। हमें रासायनिक अभिक्रियाओं से उत्पन खतरनाक वाश्प से एक निश्चित दूरी बनाकर तथा मास्क पहन कर काम करना चाहिए। हम देखते हैं कि प्रयोक्षाला में ऐसे कई उपकरणों का प्रयोक गया जाता है जिससे कई प्रकार की विकरने निकलती हैं। आप मुझे ललिता जी यह बताईए कि क्या यह हमारी आखों और त्वचा के लिए नुकसान देहक हो सकती हैं। जी हाँ, आप प्रयोक्षाला में कई तरह की विकरिनों के संपर्क में आते हैं। जैसे की रेडियो धर्मी विकरन, प्रकाशिक विकरन, अनायनकारी विकरन और लेजर विकरन। सबसे पहले मैं आपको रेडियो धर्मी विकरिन के बारे में बताना चाहूंगी रेडियो धर्मी विकरिन हमारे ले बहुत खातक हो सकती है रेडियो धर्मी विकरिन की उपस्तिती को हम इस सुरक्षा संकेत द्वारा इंगित करते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं, रेडियो धर्मी सुरक्षा के सार्व भौमिक प्रतीक में एक केंद्रे वृत के 4 ओर 120 डिग्री की दूरी में स्थित तीन पंखुणिया हैं। इस प्रतीक की उपस्थिती परमाणू विकिरिनों के साथ प्रदूशन या अनुचित जोखिम से बचने के लिए सावधानी का संकेत दर्शाती है। प्रयोक्षाला में रेडियो धर्मी विकिरिनों के स्रोतों में एक्सरे उपकरन और कंट त्वरक शामिल है। प्रकाशिक विकिरिन विद्यो चुम्ब की वनक्रम का हिस्सा होती है। इसमें हम यूवी विकिरिन, द्रिश्य प्रकाश और अवरक्त विकिरिन को दिखाते हैं। प्रकाशिक विक्रिन हमारे स्वास्त के लिए बहुत हानिकारक है। UV विक्रिन से आपके आखों को नुकसान हो सकता है तथा ये आपके शरीर में mutations भी पैदा कर सकती है। अनायनकारी विकर्ण रेडियो धर्मी विकर्ण से भिन्न है क्योंकि ये वायू, जल और जैविक तंतूओं पर असर डालती है इस विकर्ण के लिए सुरक्षा संकेत को हम इस प्रकार दर्शाते हैं अनायनकारी विकर्ण के कई स्रोथ हमारे आसपास मौजूद है रहते हैं पर हम ऐसी विकर्णों के संपर्ख में आय दिन आते हैं जैसे माइक्रोवेव उपकर्ण तीव्र अनायनकारी विकर्णों के संपर्ख में आने से आपके शरीर को नुक्सान पहुँच सकता है में लीजस अंचालन के दौरान आपको आखों और त्वचा की रक्षा के लिए आखों के चश्मे और जोलन शील कपड़े पहनने चाहिए हम देखते हैं कि हमारे आसपास के वातावरण में आए दिन आख संबंधी दुरगटनाएं होती रहती हैं तो उनसे बचने के लिए हम किन-किन अगनी सुरक्षा संकेतों की जानकारी होना आवेशक है स्रिस्टी जी यह मैं आप से जानना चाहूंगे अगनी सुरक्षा प्रतीक स्वास्त और आपदा प्रबंधन की जानकारी देने के लिए उप्योग किया जाता है इसको खत्रे की चेतावनी देने निर्देश प्रदान करने और सुरक्षा हेत्तु जानकारी देने के लिए दर्शाया जाता है जैसा कि आप देख सकते हैं अगनी सुरक्षा संकेत में आग की खुली लप्टे दिखाई गई हैं हमें इन लप्टों के आसपास नहीं जाना चाहिए हम यह भी देख सकते हैं कि यहां विभिन अगनी सुरक्षा संकेत दिये गए हैं जो दैनिक जीवन में हमारे प्रयोग में आते हैं जैसे कि अगनी शामक, अगनी आपातकालीन टेलीफोन, अगनी सुरक्षा घंटी, अगनी सुरक्षा पाइप, अगनी सुरक्षा सीधी, अगनी शमन्यंत्र, आपातकालीन निकास बाईयोर, आपातकालीन निकास दाईयोर, आपातकालीन निकास दिशात्मक्तिर जो जिस भी और संकेत करें प्राथमिक चिकित्सा एवं आपातकालीन टेलिफोन कई बार हम प्रयोक्षालाओं में ऐसे संकेत भी देखते हैं यह प्रतीक दर्शाता है जब खुली लौ का उपयोग होता है तो यह आग यह विसफोट का कारण बन सकता है इसी लिए खुली लौ का प्रयोग करते समय अत्यंत सावधानी बरतनी चाहिए हम प्रयोक्षाला में कई बार ज्वलंशील पदार्थों के संपर्क में आते हैं तो इसके लिए क्या हमें एक अलग सुरक्षा संकेत की आफशक्ता होती है ललिता जी मैं आप से यह जानना चाहूंगी हाँ पिलकुल ज्वलंशील पदार्थ ऐसे पदार्थ होते हैं जो आसानी से प्रज्वलित हो जाते हैं यह पदार्थ नमी, पानी, खुली आग, गर्मी के स्रोत और चिंगारी के संपर्क में आते ही जोरदार रूप से जलते हैं तरल जुलंशिल पदार्थों को आखो और तवचा से दूर रखें तथा ठोस पदार्थों को गर्मी के स्रोत वचिंगारी के संपर्क में ना आने दें क्या प्रयोक्षाला में कारे करते समय हमें किसी प्रकार की संकर्मन का खत्रा भी हो सकता है स्रिस्टी जी आप हमें बताईए हाँ बिलकुल हम जब प्रयोक्षाला में काम करते हैं उस समय बैक्टीरिया कवक और प्रोटिस्ट का खत्रा होता है तब यह चिन दर्शाया जाता है प्रयोक के समय लापरवाही, विद्यार्थियों, सिक्षकों अत्व सहयोग कर्मियों के लिए गहतक संकर्मन का कारण बन सकता है तो क्या इनके जैविक अफ्षिशों के निप्टान में भी हमें कोई सावधानी परतनी चाहिए, क्या यह परियावरणी संकर्मन का कारण भी बन सकते हैं? बिल्कुल, यह संकेत दर्शाता है कि प्रयोग के पश्चात जैविक कच्रे का अत्यंत सावधानी पूर्वक निप्टान करना चाहिए, ताकि किसी भी प्रकार की हानी ना हो, और यह परियावरणी संकर्मन का कारण भी बन सकती है परियावरणी जोखिम एक अवस्था या घटना है जिसमें आस-पास के प्राकृतिक वातावरण को खत्रे की संभावना होती है हम देखते हैं कि प्रियोक शाला में कई प्रकार के ऑक्सीकारक रसायन भी पाये जाते हैं, उन्हें हम कैसे पहचान सकते हैं? ललिता जी अब बताईए आक्सीकारक कर्मक वह रसायन होते हैं, जो कमरे के ताप पर रसायनिक पदार्थों का आक्सीकरन करते हैं, जिससे आग लगने या विस्पोर्ट होने की संभावना बढ़ जाती है आक्सीकारक पदार्थों पर आप ऐसा संकेत देख सकते हैं ध्यान रहे हमें ऐसे पदार्थों को ज्वलेंशील, देहंशील और सहज देहंशील पदार्थों से दूर रखना चाहिए प्रयोग शालव में कारी करते समय आपको अपने शरीर और आखों का भी खास ध्यान रखना चाहिए यह सुरक्षा संकेत दर्शाता है कि उप्योग में लाए गए रसायन कपड़ों में दाग लगा सकते हैं या आपके शरीर